ये आपके जिन्दगी में सुरक्षा पत्र भी है ये सिक्यूरिटी की गारंटी का परचा है वो सुरक्षा पत्र जिनसे हमारे परिवारों को भूमी विवादों से सुरक्षा मिलती है वो सुरक्षा पत्र जो हमारे परिवारों को सुध खोरों के कर्ज से सुरक्षा देते है आप पहले कि उस्तिती की परिकल्पना करिए जब किसी भ्यक्ति को अपनी ही संपत्ति के किसी विवाद के लिए कौट के चक्कर काटने पड़ते थी दो दो फीडी कोट के चकर काटने में ही पूरी हो जाती थी जब किसी लोन के लिए सुध खोरों से मिन्नत करने पड़ती थी जब पड़ाई के लिए किसान को जमीन बेचनी पड़ती थी आज एक स्वामित्व योजना मेरे देश के गाउं गरीब को इन सब मुष्टिलों से बचाती है साथियों आज जो सबसे बंचित है सबसे पिछड़ा है हमारी सरकार में वो सबसे पहली प्रात्मिक्ता है समाज में जो सबसे आखरी वर्ग होता था हमने विकास में उसे सबसे पहला दरजा दिया बेटा तुमारा हाथ जुख जाया दर्द करेगा बहुत तुने किया मिल गया मुझे बेटा मिल गया मिल गया मिल गया तेरा प्यार तेरा प्यार अब तेरा हाथ दर्द करेगा बेटा अब हाथ निचे करो मुझे मिल गया थाबाज समझदार हो जो सबसे गरीब थे आज सबसे पहले सरकार उनके लिए योजनाए बनाती है सबसे आखरी गाव सबसे आखरी वर्ग ये कौन लोग थे इन में से जादा तर हमारे बलीत आदिवासी पिछडा ऐसे वंचित समाज के लोग थे इसलिए सबसे पिछडे जन जातिय समोह के लिए हमने पी एम जर्मन योजना शुरू किए जो जन जातिय समाज अब तक विकास की मुख्यदारा से कटा हुआ था जन्मन योजना के तहट उनका तेज विकास शुरू किया गया है इस का लाप यहां इस छेत्र की बहरा भारिया और सहरिया जैसे जन जातिय समोह को होने वाला है मद्द प्रदेश के आदिवासी बहुल जीलों में हजारो करोड रुपिये के कारिय पी-म जन्मन योजना के तहट कराए जा रहे हैं प्रदान मंत्री आदी आदर सग्राम योजना के जरिये जववा के भी साड़े पांच सो गावों में विकास के काम हो रहे हैं भाई और बैनों हमारी सरकार एंपी में आदुनिक इंफ्रास्टेक्टर पर भी उतना ही ध्यान दे रही है कॉंग्रेस सरकार के दस वर्षों में एंपी को रेलिवे के विकास के लिए जितना पैसा मिला आज हम उसे 24 गुना जादा पैसा एंपी के लिए बेज रहे हैं 24 गुना जादा आज भी मैंने करीब साड़े तीन हजार करोड रुपिय की रेल परियोजनाओं का लोकारपन किया है साड़े तीन हजार करोड रुपिय की लागत के नेशनल हाइवेज का भी आज लोकारपन हुआ है आप सोचिए आज एक एक सेक्टर में MP के विकास के लिए हम इतना जादा पैसा बेज रहे हैं वो कौन से इलाके थे जहां रेल की, सडक की, बिजली की, रोजगार की सुविदाए नहीं पहुंचती थी इन में से अधिकांस, जन जातियां और ग्रामिण इलाके ही थे क्योंकि कॉंग्रेस को आपके गाउं की नहीं, उनको तो अपने महलों की चिंता थी कॉंग्रेस ने इन इलाकों की जो उपेक्षा किये, उनके बनाए गड़े भरने के लिए आज हम पूरी महनत से काम कर रहे हैं इसलिए कॉंग्रेस के लोकल नेता भी अपने आला कमान से कहने लगे हैं कि हम मोदी के खिलाब वोट मांगने जाएं, तो किस मुझ से जाएं उन बेचारों की मुसीबत तो है, जो नेता अब पार्टी में थोड़े बहुत बचे हैं उनमें भी कोई अब जिम्मेदारी उठाना नहीं चाहता है सुना है कि इन दिनों मत्रप्रदेश कॉंग्रेस में अंदर खाने खुब भगदर भी बची हुई है जनता की उपेक्षा करने वालों का यही हस्र होता है कॉंग्रेस अब अपने पांपों के दलजल में फस चुकी है वो उससे निकलने की जितनी कोशिश करेगी उतना ही और धसेगी साथियों आज इस आउसर पर मुझे आपको कॉंग्रेस की साजीसों से भी आगहा करना है अपनी हार सामने देखकर कॉंग्रेस और उसके साथ ही अब अपने आखरी दाओं पेज इस्तेबाल करने में लग गए है कॉंग्रेस और उसके दोस्तों की दो ही ताकत है जब यह सत्ता में रहते हैं तब लूटते हैं जब सत्ता से बहार जाते हैं तो लोगों को लड़वाते हैं यानि लूट और फूट यही कॉंग्रेस की ऑक्सीजन है इनको बंद करते ही कॉंग्रेस पार्टी का सियासी दम तूटने लग जाता है ज्यादा तर राज्यों में सरकार से बेदखल करके जनता जनारदन ने इनकी लूट के रास्ते बंद कर दिये है अब ये वापस कुर्सी पाने के लिए जाती के नाम पर, बाशा के नाम पर, इलाके के नाम पर तूट करवाने में फूट करवाने में लगे हुए हैं लेकिन देश इनकी हरकते देख रहा है देश इनके मन्सुबे सबल नहीं होने देगा साथ क्यों कॉंग्रेस के भीतर आदिवासी समाज के लिए नफरत कूट कूट करकर बरी पड़ी है ये लोग आदिवासी समाज के वोट मांगने तो आपके पास आते हैं लेकिन जब आदिवासी समाज से पहली बार एक महिला राष्ट पती का चुनाव लड़ती है तो कॉंग्रेस उन्हें रोकने के लिए उन्हें हराने के लिए दिवार बनकर खड़ी हो जाती है देश को कॉंग्रेस की वो कर्तूत याद है चुनावाने पर ये लोग बड़ी-बड़ी गोशनाय तो करते हैं लेकिन मोदी जब हर गरीब के लिए दलीद, पिछड़ा, आदिवाचे के लिए पक्के घर बनवाता है तो ये मोदी को गालिया देते हैं मद्यप्रदेश में डबल इंजिन सरकार ने करीब 45 लाग परिवारों को पक्का घर दिया है 65 लाग से ज्यादा परिवारों को पानी के लिए नल के कनेक्शन मिले हैं बीच में जितने दिन इनकी सरकार रही इन्होंने गरीबों तक ये लाग पहुंचाने से रोकने के लिए हर संभव कोशिश की थी MP के लोग उनके वो पाप भूले नहीं है तालवाडा बांध परियोजरा के पूरा होने के बाद जाबवा रतलाम और धार के हजारों गावों को पानी पहुंचेगा इन कामों के लिए इस छेत्र के लोगों को यहां के मेरे आदिवासी भाई बैनों को इनकामों के लिए दसकों तक इंतजार करना पड़ा लोग ये बाते भूलते नहीं हैं कॉंग्रेस के लोग समझ लें ये मेरे आदिवासी भाई बैन समय आने पर हिसाब चुकता कर देते और पक्का चुकता करते हैं जनता ने कॉंग्रेस को जो जवाब अब तक दिया है वो तो भी ब्याज का जवाब है कॉंग्रेस का पूरा हिसाब तो अभी बाकी है ठाथियों डबल इंजिन सरकार की महनद से MPA के हमारे MP के युवाओं की किसानों की महिलाओं की अपनी एक पहचान बन रही है यहां की पिथुरा पैंटिंग, गलसन माला बाग प्रिंट साडी, सूट और जैकेट इन सब के लिए बड़ा बाजार तैयार होने लगा है मुझे पता चला है कि यहां की बहनों ने स्वयम, सहायता, समू बनाकर शहद, पापवड, आचार और स्रीयन्द का अपना ब्रांड भी शुरू किया है सब जगह यहां के उत्वादों को खूब पसंद किया जा रहा है इस बजेट में हमारी सरकार ने लगपती दीदी बनाने के लक्ष को बढ़ा कर तीन करोड लगपती दीदा बनाने का लक्ष है मेरा गावों में स्वयम, सहायता, समू में काम करने वाली तीन करोड दीदी लगपती दीदी बनेगी यह मोदी की गारंटी है लगपती दीदी अभ्यान का बहुत बड़ा फाइदा महिला स्वयम सहायता समु की बैनों को भी हो रहा है केंदर सरकार नमो ड्रोन दीदी अभ्यान के तहट देश के 15,000 स्वयम सहायता समु को आधुनिक ड्रोन भी देने जा रही है बहुत ही जल्द नमो ड्रोन दीदी जाबुआ में भी क्रिशी क्रांती करती हुई दिखाई देने लगेगी साथियों आधिवासी शिल्प, कला और उपादों की तो अब देश और दुनिया में पहचान बन गई है आधिवासी समाच के परमपारिक हुनर को रोजगार के अवसरों को बदलने के लिए हमने जो प्रयास किये हैं उनके परणाम भी आने लगे हैं आधिवासी कलाव और उत्पादों के लिए दिल्ली में इन दिनों आधि महोचव भी चल रहा है आधि महोचव में पूरे देश और दुनिया से लोग आते हैं जिस समाज को पिछली सरकारों ने पिछड़ा बताकर जंगल तक सिमित कर दिया था आज उसका गवरव पुरा विश्व जान रहा है मुझे विश्वास है आप सब के असिरवात से ये मध्य प्रदेश के विकास की जो संकल्प यात्रा शुरू ही है वो और गति से आगे बढ़ेगी आप सब इतनी बड़ी संख्या में आए और आज पुरे देश में आदिवासिक शेत्रों में लोग टीवी के माध्यम से स्थानिय लोगी खट्टे हो करके इस कारकम में हमारे साथ जुड़े हुए हैं जो लोग दूर से हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनके साथ और जो इतनी बड़ी तादाद में आये हैं उन सबका मैं रदय से बहुत बहुत दन्यवाद करता हूं मेरे साथ पुरी ताकत से बोलिए भारत माता की है आवाज हिंदुस्तान के हर कौने पे पहुंच सकती है